गुड मॉर्निंग एवरीवन। चलिए हम लोग currentaffairs के साथ अपनी शुरुआत करते हैं आज, है ना। सबसे पहले पहला current affairs आपके लिए वो ये है कि विदेशी संस्थागत निवेशक के द्वारा एशिया के किस देश के बाजार में सबसे अधिक इन्वेस्टमेंट किया गया। ठीक है, एफ आई आई के द्वारा किस, चीन, जापान, भारत या मॉरिशस? तो इसका आंसर होगा सी, यानी इंडिया। एफ आई आई के थ्रू इंडिया के अंदर, इंडिया के इक्विटी में अलग-अलग शेयर्स में 3.63 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया गया, जिसके बारे में कहा जाता है कि एशियाई मार्केट में ये सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि इसके बाद साउथ कोरिया की बात थी तो साउथ कोरिया में, साउथ कोरिया में 2.91 बिलियन डॉलर, ताइवान में 1.14 बिलियन डॉलर, इंडोनेशिया में 585 मिलियन डॉलर, ऐसे करके इन्वेस्टमेंट हुआ है। तो इस हिसाब से भारत के अंदर सबसे अधिक इन्वेस्टमेंट हुआ है। दूसरी तरफ एक और रिपोर्ट, इस रिपोर्ट्स में ये पता चलता है दूसरी तरफ कि अगर आउटफ्लो की बात करें, ठीक है, जहाँ से पैसा निकला, तो उसमें जापान नंबर 1 पे है। जापान में 5.35 बिलियन आउटफ्लो हुआ है, थाईलैंड में 1.13 बिलियन आउटफ्लो हुआ है। समझ में आ रहा है? तो इस तरह से, लेकिन भारत के अंदर इनफ्लो हुआ है, भारत में आया है पैसा, ये इंपॉर्टेंट है। आगे नॉन फिक्शन में महिला पुरस्कार के 6 किताबों को उसमें शामिल किया गया है। इन 6 किताब में एक भारतीय मूल के ब्रिटिश लेखिका हैं, उनका नाम क्या है जिनके किताब को शॉर्टलिस्ट किया गया है? श्वेता फर्नांडिस, मधुमिता मुर्गिया, सुस्मिता शुक्ला, रियो नागमणि। तो answer is B, Madhumita Murgia. Madhumita Murgia ये, ये मतलब 6, आ, पुस्तकों को जो शॉर्टलिस्ट किया गया है ना, उसके अंदर इनका नाम है। पहले अच्छे से समझ लो इनकी किताब का नाम क्या है, इसको सुन लीजिए। इनकी किताब का नाम है codependent living in the shadow of AI, ठीक है। और इनकी किताब बेसिकली एआई पे है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे इनकी किताब है। अभी आप इसका, आ, इमेज भी देख लेंगे। अब किताब का नाम क्या है? किताब का नाम है codependent living in the shadow of AI, ये इनके बुक है। ऐसे करके 6 किताबों को लिस्ट किया गया है। सारी किताबों को अगर आप जानोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। इसके लिए, आ, सुजाना लिस्कॉम की अध्यक्षता में एक पैनल बनी है जो इतिहासकार भी हैं, और उस पर इनको, इनमें, इसमें से ऐसे ऐसे लोगों को शॉर्टलिस्ट किया गया है जो इन फ्यूचर नई चीज़ों के साथ सामने आ सकती हैं, और उसी में मधुमिता मुर्गिया का नाम है जो इंडियन भारतीय मूल के ब्रिटिश हैं।
इनकी किताब का नाम याद रखिएगा, मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, इमेज भी अभी आपको मिल जाएगा, codependent living in the shadow of AI. हाल ही में भारत को आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए महासचिव, आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए महासचिव के नए सहायक के रूप में, ठीक है, सहायक के रूप में, सहायक महासचिव और विशेष प्रतिनिधि के रूप में जनरल एंटोनी गुटेरस ने किसको अपॉइंट किया है? सुषमा कुमार, कमल किशोर, रविंद्र मंडल, सुनैना राणा। देखिए, यूनाइटेड नेशन का ऑर्गेनाइजेशन है, यूनाइटेड नेशन के महासचिव कौन है? तो एंटोनियो गुटेरस। इन्होंने भारत के कमल किशोर को, यानी बी को, भारत के कमल किशोर को आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए महासचिव का नया सहायक महासचिव और विशेष प्रतिनिधि नियुक्त किया है। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो किशोर साहब हैं वो किसकी जगह लेंगे? तो किशोर साहब जापान की मामी, जापान के मामी मिजू टोरा टोरी की जगह लेने वाले हैं। तो मामी मिजू टोरू टोरी जो है वो हटने वाले हैं, उनकी जगह पे ये आएँगे। इनके पास अच्छा खासा क्लाइमेट पे, आपदा प्रबंधन पे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी सतत विकास पे इनके पास अच्छा खासा तीस साल का अनुभव है, तो ये अनुभव वहाँ पे काम आएगा। इसको लेकर इन्हों ये वहाँ पे इनको अपॉइंट किया गया है। आगे चलते हैं। अदानी समूह ने दुनिया का सबसे बड़ा तांबा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का पहला चरण स्टार्ट कर दिया है। अब सवाल ये है कि ये किस राज्य के अंदर स्टेब्लिश किया गया है? राजस्थान, गुजरात, पंजाब या हरियाणा? आंसर इज बी, यानी गुजरात। गुजरात, गुजरात में कहाँ? गुजरात के मुंद्रा में, ठीक है, गुजरात के मुंद्रा में दुनिया का सबसे बड़ा सिंगल, सबसे बड़ा सिंगल मैन्युफैक्चरिंग हब का पहला यूनिट स्टार्ट कर दिया गया है। इसका नाम है कच्छ कॉपर। इस कंपनी का नाम है कच्छ कॉपर, जो अडानी एंटरप्राइजेस लिमिटेड की ही एक कंपनी है। अब इस तरह से अगर कॉपर के अच्छा खासा यहाँ से मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हो जाएगा तो फिर आगे जाके इंपोर्ट कम हो जाएगा। अभी हर साल जो पहला यूनिट है इसके अकॉर्डिंग 0.5 मिलियन टन तांबे का प्रोडक्शन किया जाएगा। धीरे धीरे जब ये पूरी तरह से फुल फ्लेज में आएगा, कब? 2029 का टारगेट है, तो एक मिलियन टन तक प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। तो ये है, क्योंकि आपको पता है कि घरेलू डिमांड भी बहुत ज़्यादा है कॉपर का, और घरेलू डिमांड के साथ बाहर में एक्सपोर्ट इंपोर्ट भी बहुत होता है, क्योंकि कॉपर का यूज बहुत जगह होता है। ऑन एन एवरेज की बात करें तो आपको मालूम है 0.6 केजी औसत खपत है, मतलब ऐसा कोई घर नहीं है जिसमें तांबे का तार नहीं लगा है, ऐसा को, कोई घर नहीं जहाँ कॉपर की चीज़ें नहीं लगी है मशीन के रूप में या अलग अलग रूप में। तो कहा जाता है पर person on an average India में 0.6 किलोमीटर है, जबकि वर्ल्ड के लेवल की बात की जाए तो 3.2 केजी है। तो आप सोचिए 0.6 और 3.2 केजी में क्या अंतर है, क्योंकि वहाँ इक्विपमेंट्स बहुत यूज़ होते हैं और इक्विपमेंट्स जो अच्छे होते हैं उसके अंदर कॉपर यूज़ होता है। तो ये फैक्ट है इससे रिलेटेड। आगे, भारतीय पैडलर, भारतीय पैडलर श्री कोजा, श्री श्रीजा अकुला बेरूत में, बेरूत में महिला एकल का खिताब हुआ, उसको उन्होंने जीत लिया है। ये महिला एकल का खिताब हुआ कहाँ? लेबनान, मॉरिशस, घाना, दक्षिण अफ्रीका। तो देखो बेरूत है ना, तो लेबनान की राजधानी है बेरूत। तो आंसर क्या होगा ये? तो इसी के अंदर छिपा हुआ है बेरूत लिखा है तो। तो भारतीय पैडलर हैं श्रीजा अकुला, उन्होंने बेरूत लेबनान में W T T feeder feeder Beirut two जो हुआ उसमें सिंगल महिला का खिताब जीत लिया। और <coughs> एक और आ, मतलब आ, इसके अंदर 25 साल की, माने 25, 25 साल की राष्ट्रमंडल खेल में एक और है यहाँ पे फैक्ट, वो ये है कि पुरुष युगल फाइनल में भी, इसी में पुरुष युगल जो फाइनल है उसमें मानव ठाकुर और मानुष शाह की जोड़ी भी विजयी रही है। और ये जो पैडलर है, मतलब जो पैडलर भारतीय पैडलर हैं मिक्स्ड में, मानव ठाकर और मनुष शाह, तो इन्होंने जीता है। और इन्होंने जीता है तो ठीक है, हराया किसको है? तो मुदित दानी और आकाश पाल, मुदित दानी और आकाश पाल को हराया है। तो ये यहाँ इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो मिश्रित जो युगल स्पर्धा है उसमें भी आ, उसमें भी इनको देखा गया है कि यहाँ पे भी इंडिया ने परचम लहराया है। तो इस तरह से ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और एक और फैक्ट है, फैक्ट ये है कि साथियान ज्ञान शेखरन, इसके पहले ही हम डिस्कस आई थिंक हो चुका है। तो साथियान ज्ञान शेखरन पिछले ही सप्ताह बेरूत में अपना पहला पुरुष एकल डब्ल्यू टी टी का खिताब जीता है। तो ये सारे फैक्ट्स हैं, इसको लेकर हम लोग एक अलग वीडियो बनाएंगे क्योंकि यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट दिखा है जिसको अलग से पढ़ने की ज़रूरत है। हाल ही में गंगापुर, गंगापुरम में, गंगापुरम में 900 साल पुराना किस वंश का, किस वंश के शिलालेख की खोज की गई है? पल्लव, प्रतिहार, चालुक्य या परमार? देखो इसका आंसर होगा चालुक्य, सी। देखिए कल्याण का जो चालुक्य वंश है ना, एक बेंगी का चालुक्य वंश था, एक कल्याण का चालुक्य वंश, मॉडर्न एंशिएंट हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा। तो चालुक्य डायनेस्टी में 900 साल पुराना कन्नड़ शिलालेख महबूब नगर जिले के जरचेरला मंडल में, मंडल के पास एक मंदिर है, वहीं से मिला है और जगह का नाम है गंगापुरम। और बहुत ही फेंका हुआ जैसा था, मतलब कोई केयर नहीं था उसका। और इस, इस ये जो शिलालेख है, यानी जो भी इंस्क्रिप्शन वाला सेक्शन है, उसके, उसको चालुक्य सम्राट सोमेश्वर तृतीय के बेटे तैलप तृतीय से जोड़ा जा रहा है। तो ऐसे करके ये अलग अलग फैक्ट्स हैं यहाँ पे। तो इंपॉर्टेंट है बस चालुक्य से, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब चूँकि डेली का current affairs है तो इसमें जो भी आता है current affairs इस तरह के हम करवा देते हैं, बट ईयरली वाले में आपका current affairs ऑलरेडी चल रहा है, जहाँ पे इंपॉर्टेंट सेक्शन को ही डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। भारत में इलेक्ट्रॉनिक चार्जिंग स्टेशन स्थापित करने के लिए टी पी ई एम ने किस कंपनी के साथ समझौता किया है? देखिए, दरअसल देश भर में इलेक्ट्रॉनिक वाहन इसलिए अभी पूरी तरह से सक्सेस नहीं है कि चार्जिंग स्टेशन ही नहीं है। चार्जिंग स्टेशन के लिए टी पी ई एम ने एच पी सी एल के साथ एक एग्रीमेंट किया है, जिसके कारण धीरे धीरे करके टी पी ई एम क्या है, एक्चुअली टी पी ई एम का जो फुल फॉर्म है वो है Tata passenger electric, Tata passenger electric mobility limited. तो टी पी ई एम ने जो जो एग्रीमेंट किया है वो एच पी सी एल के साथ किया है। एच पी सी एल का मतलब क्या होता है? हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। तो उसके साथ एग्रीमेंट किया है कि अलग-अलग पेट्रोल पंप जो आपका है ना, सब जगह ईवी को आप लगाइए, क्योंकि ईवी आप नहीं लगाएंगे तो फिर गाड़ी बिकेगी नहीं। और माना ये जा रहा है कि एच पी सी एल के जितने भी पंप हैं, क्योंकि अभी एच पी सी एल के साथ इनका समझौता हुआ है, तो उसके 5000 पंपों पे यहाँ पे सी एन जी लगाने की बात की जा रही है। 21,000 के आसपास एच पी सी एल का पंप है, इसमें दिसंबर तक कम से कम 5000 चार्जर लग जाए, ऐसा टारगेट रखा गया है। हाल ही में ऑलराउंडर कोलिंस, ऑलराउंडर कोलिंस ओबुया ने खेल से संन्यास ले लिया। किस देश से संबंधित हैं? वियतनाम, केनिया, दक्षिण अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, केनिया से रिलेटेड है। ठीक है, तो ऑलराउंडर जो कोलिंस ओबुया है वो केरल के केनिया से रिलेटेड है। तीसरे स्थान मतलब जब अफ्रीकी खेल वहाँ जब खेलते थे तो इन्होंने युगांडा से केनिया के हार के बाद संन्यास ले लिया। ठीक है, युगांडा से जब मैच हो रही थी तो केनिया हार गया और फाइनली इन्होंने उससे संन्यास ले लिया। इन्होंने 104 मैच केनिया की तरफ से खेले हैं, 2024 रन बनाए हैं। एक अच्छे लेग स्पिनर ऑलराउंडर के रूप में ये जाने जाते हैं। वनडे में केनिया की तरफ से सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले यही हैं। आ, वैसे फैक्ट ये है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि 2014 में देश से उनका वनडे दर्जा छीन लिया गया है। ठीक है, तो ये एक अलग फैक्ट है, बट यहाँ पे ध्यान रखिए केनिया के खिलाड़ी हैं, इन्होंने संन्यास ले लिया है। भारतीय सेना के द्वारा हाइब्रिड मोड में पहली बार, हाइब्रिड मोड में पहली बार आर्मी कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हो रहा है। इसका जो फिजिकल मोड है यानी भौतिक मोड है, यानी जहाँ पे लोग मिलेंगे फिजिकली, क्योंकि हाइब्रिड का मतलब कुछ डिजिटली हो रहा है और कुछ फिजिकली हो रहा है, तो वो जो फिजिकली हो रहा है वो कहाँ होगा? 1 और 2 अप्रैल को हो रहा है, पटना, लखनऊ, दिल्ली, गांधीनगर। तो इसका आंसर होगा सी, दिल्ली।
दिल्ली के अंदर यानी नई दिल्ली के अंदर एक और दो अप्रैल 2024 को ये सम्मेलन होने वाला है, जहाँ सिक्योरिटी को कैसे ठीक करें, ये सब करें। सेना के जवान है तो यही से बात करेंगे ना, और क्या करेंगे। तो इसकी बात यहाँ पे की गई है। हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्री, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आप देखिएगा। हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्री के द्वारा अदानी समूह जो है के स्वामित्व वाली बिजली परियोजना में कितनी प्रतिशत की हिस्सेदारी रिलायंस ने खरीदी है? Ten, twenty six, forty six, ninety eight. तो आंसर इज बी. अभी हुआ क्या, अंबानी का जो, अंबानी के नेतृत्व में जो रिलायंस इंडस्ट्री है, उसने, उसने मध्य प्रदेश में अडानी की जो कंपनी है ऑनरशिप में जो है, उसकी 26% हिस्सेदारी इन्होंने खरीद ली है। और कहा जाता है ये पहली बार अडानी और अंबानी एक साथ आ रहे थे। अभी तो चल ही रहा था अडानी अंबानी का इंडिया है, तो पहली बार आ रहे हैं और इन्होंने 26% का शेयर उसके अंदर खरीदा है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब अगर हम वहाँ की बात करें पावर प्लांट जहाँ से इन्होंने लिया है, तो उसका पूरा जो क्षमता है फुल वो है 2800 मेगावाट, यानी 2800 मेगावाट का है। छः छः सौ मेगावाट करके इनका अलग-अलग यूनिट है। तो इसमें 600 मेगावाट की क्षमता का जो बिजली संयंत्र है उसका एक यूनिट रिलायंस इंडस्ट्री को देने की बात की गई है। तो ये इंपॉर्टेंट है। हाल ही में निधु, हाल ही में निधु सक्सेना के द्वारा को एम डी सी ई ओ नियुक्त किया गया है। कहाँ पे किया गया है? एकदम से इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं क्लियर कर देता हूँ पहले ही। आंसर होगा बी, इसलिए इसको ज़्यादा बोलने की भी जरूरत नहीं। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के लिए ऐसे कई बैंक हैं जिसको नेशनल लेवल पे जरूरत नहीं, हाँ वहाँ के स्टेट वालों के लिए ज़रूरत होगा, आपके लिए नहीं। हाल ही में किसके द्वारा पुस्तक यानी बुक लिखा गया है? बुक का नाम क्या है? From a car shed to the corner room and beyond. ये किताब लिखी गई, किसके द्वारा लिखी गई है? S Raman, R Saxena, P Bhagwati और रामकृष्णन। तो answer is A, S Raman के द्वारा ये लिखा गया है। एस रमन कौन है? तो एस रमन जो है वो केनरा, मतलब एस रमन जो है एसबीआई में क्लर्क के रूप में काम कर रहे थे, बाद में केनरा में एमडी बने हैं, प्रबंध निदेशक मैनेजिंग डायरेक्टर बने, फिर ये सेबी में भी फुल टाइम मेंबर बने हैं। तो यानी एक लंबा सफर इन्होंने तय किया है। इस दौरान इन्होंने कितनी चुनौतियां झेली, कितनी ईमानदारी से काम किया और क्या-क्या दिक्कतें थी फिनेंशियल दुनिया की, उन सबको यहाँ पे बड़े ही क्लियर तरीके से लिखा है। दरअसल ये एस रमन की एक ऑटोबायोग्राफी है, यानी आत्मकथा है, जिसके अंदर उन्होंने बड़ी ईमानदारी से चीज़ों को लिखा है। हाल ही में सोनाटा फाइनेंस का अधिग्रहण किया गया। किसने कर लिया भाई अधिग्रहण? तो सोनाटा फाइनेंस का जो अधिग्रहण है, Canara, Kotak Mahindra, IndusInd bank, ICICI bank. Answer is B.
कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा अभी सोनाटा फाइनेंस का अधिग्रहण कर लिया गया है। हंड्रेड परसेंट टोटल का टोटल शेयर कोटक महिंद्रा ने ले लिया है। और हो गया। अब इसमें सोनाटा जो थी वो पाँच सौ उनचास, फाइव फोर्टी नाइन ब्रांच के साथ दस राज्यों में काम कर रहा था। अब कोटक महिंद्रा ने ले लिया, कहानी खत्म है। अब कोटक महिंद्रा ने जब इसको ले लिया तो उसके सारे ब्रांच कोटक महिंद्रा के हो गए, इतना ही काफ़ी है। लास्ट सवाल है आज, आज सवाल बहुत नहीं थे। हाल ही में किसके द्वारा पात्रता मापदंड यानी कोई जो क्राइटेरिया होता है उसको फॉलो नहीं करने के कारण, आ, नहीं करने के कारण आ, क्या है, कार्बी इन्वेस्टर्स सर्विसेज लिमिटेड का पंजीकरण रद्द कर दिया मर्चेंट बैंकर के रूप में। किसने किया? इरडा, सेबी, भारतीय रिजर्व बैंक और इनमें से कोई नहीं। आपके दिमाग में जस्ट आएगा अच्छा मर्चेंट बैंकर, बैंकर शब्द लगा है तो आरबीआई होगा, बट ऐसा नहीं है, सेबी के द्वारा ऐसा किया गया है। सेबी, सेबी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, सेबी के द्वारा जो भी इस तरह के क्राइटेरिया थे उसके उल्लंघन करने के कारण मर्चेंट बैंकर के रूप में इनके कामों को, माने मर्चेंट बैंक के रूप में जो रजिस्टर्ड थे उन्होंने इसको रोक दिया है। तो ये इंपॉर्टेंट है, यानी रद्द ही कर दिया सीधा का सीधा। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके पहले कार्रवाई इन पर ऑलरेडी हो चुकी थी, ये नहीं सुने तो फिर इन्होंने हटा दिया, कहानी खत्म, अब जाओ यहाँ से। तो ये थे आज के current affairs. हम लोग फिर कल मिलेंगे नए current affairs के साथ, तब तक अच्छे से रहिए।